हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 5.8 का Question number 5। तो Question number 5 क्या कहता है? A diagonal is a line segment that joining any two vertices of the polygon and is not a side of the polygon. तो यहाँ पे कह रहा है कि जो डायगोनल होता है वो क्या होता है, हमारा एक लाइन सेगमेंट होता है जो दो वर्टिसेस को मिलाता है और वो जो है वो साइड नहीं होता है। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमने यहाँ पे ले लिया ये इस तरह से क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, यहाँ पे ये हमने क्वाड्रिलेटरल लिया और यहाँ पे हम इसके नाम दे देते हैं ए बी सी डी। अब यहाँ से अगर हम ए पॉइंट और बी पॉइंट को मिलाएं तो ये हमारा क्या हो गया, साइड हो गया इस क्वाड्रिलेटरल का। तो ये हमारा डायगोनल नहीं होगा। डायगोनल क्या होता है, जो साइड ना हो। तो इसका मतलब हम ए को सी से मिला देते हैं इस तरह से, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, डायगोनल हो जाएगा इस क्वाड्रिलेटरल का। तो डायगोनल क्या होता है कि किसी वर्टेक्स से उसके साथ वाली वर्टेक्स को छोड़ के किसी और वर्टेक्स से अगर हम मिला दें तो जो लाइन सेगमेंट मिलता है उसी को हम डायगोनल बोलते हैं। आगे कहता है draw a rough sketch of a pentagon and draw its diagonal. तो यहाँ पे कह रहा है कि हम एक पेंटागन ड्रॉ करें, रफ स्केच ड्रॉ कर सकते हैं और हमें उसके डायगोनल्स बताने हैं। तो यहाँ पे पेंटागन क्या होता है, ऐसा पॉलीगन होता है जिसकी 5 साइड्स हो। तो हमने यहाँ पे एक पेंटागन बना लिया इस तरह से। यहाँ पे पहले हम पॉइंट्स बना लेते हैं ताकि पेंटागन बनाना आसान हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे इसको हम इस पॉइंट के साथ मिला देते हैं इस तरह से, इसको हम इस पॉइंट के साथ मिला देते हैं इस तरह से, इसको इस तरह से मिला देंगे, इसको इस तरह से मिला देंगे, इसको इस तरह से मिला देंगे। तो ये हमारा एक पेंटागन बन गया। इसका हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी ई। तो अब डायगोनल क्या होता है कि इसकी जो साथ वाली वर्टेक्स है उसको छोड़ के किसी और से मिला देते हैं। तो यहाँ पर हम अगर ए की बात करें तो इसके साथ वाली वर्टेक्स कौन सी है, एक तो ये हमारा बी है और दूसरा ई है। तो इसका मतलब हम ए को बी और ई को छोड़ के इसको हम बाकी किसी से भी मिला सकते हैं। तो यहाँ पे हम ए को सी से ज्वाइन कर देते हैं, एक ये लाइन सेगमेंट मिल जाएगा। सिमिलरली ए को हम डी से ज्वाइन कर देते हैं, एक हमें ये लाइन सेगमेंट मिल जाएगा। तो ये जो लाइन सेगमेंट है ये क्या है, हमारे डायगोनल हैं। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं डायगोनल कितने होंगे हमारे, डायगोनल। तो पहला होगा हमारा ए सी, दूसरा होगा हमारा ए डी। अब हम ए से बी पे आते हैं। बी से अगर हम देखें तो ए से नहीं मिला सकते, सी से नहीं मिला सकते, तो कौन से पॉइंट बचे, ई और डी। तो हम बी को क्या करते हैं, ई से मिला देते हैं इस तरह से, डी से मिला देते हैं इस तरह से। तो हमें दो और डायगोनल मिल गए, क्या मिले, बी ई बी डी। अब हम सी पे आते हैं। सी से हम डी को नहीं मिला सकते, बी को नहीं मिला सकते, तो कौन से बचे? ई बचा और ए बचा। सी से ए को तो पहले ही मिलाया जा चुका है, तो हम क्या करते हैं, ई से मिला देते हैं। तो सी के साथ हम इस ई को मिला देंगे, तो ये जो लाइन सेगमेंट आया ये डायगोनल होगा सी ई। उसके बाद में हम डी पे आते हैं, तो डी पे हमारा क्या है, ई से नहीं मिला सकते, सी से नहीं मिला सकते, तो हम कहाँ मिलाएंगे, ए और बी से, तो जो कि हमारे पहले से ही मिले हुए हैं। तो यहाँ पे ये हमारे क्या हो गए, डायगोनल्स हो गए, जो कि हम यहाँ पे लिख चुके हैं। तो एक पेंटागन के फाइव डायगोनल्स होते हैं, जो कि ये हमारे इस तरह से होंगे। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।